बिहार के गया बोधगया मुख्य सड़क मार्ग पर पहाड़पुर गांव के समीप स्थित ऑफिसर्स प्रशिक्षण अकादमी में 20वीं पासिंग आउट परेड का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि लेफ्टिनेंट जनरल ने परेड की सलामी ली। कोरोना काल के दो वर्षों के बाद पहली बार जेंटलमैन कैडेट्स के अभिभावक सहित कई अन्य अधिकारी इस दौरान मौजूद रहे। सेना की धुन पर जेंटलमैन कैडेट्स द्वारा शानदार परेड मार्च की गई। इस दौरान जेंटलमैन कैडेट्स के ऊपर सेना के तीन हेलीकॉप्टरों द्वारा फूल बरसाकर उनका उत्साह बढ़ाया गया। इस दृश्य को देखकर सभी लोग रोमांचित हो उठे। कुल 108 जेंटलमैन कैडेट्स पास आउट हुए, जिनमें निन्यानवे भारत देश के एवं 9 कैडेट्स वियतनाम, श्रीलंका और भूटान के शामिल हैं। इस तरह से देश को निन्यानवे कैडेट्स मिले, जिन्होंने अंतिम पग पर पैर रखकर प्रशिक्षण प्राप्त किया। यहाँ प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद ये देश की अन्य संस्थानों में प्रशिक्षण लेंगे, जिसके बाद ये देश की सेवा करेंगे। वैश्विक महामारी के निर्देशों एवं नियमों का पालन करते हुए पासिंग आउट परेड का आयोजन किया गया। हालांकि पिपिंग सेरेमनी का आयोजन नहीं किया गया। इस दौरान मुख्य अतिथि लेफ्टिनेंट जनरल जीएवी रेड्डी ने पास आउट होने वाले जेंटलमैन कैडेट्स को उनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए बधाई दी। उन्होंने कहा कि जेंटलमैन कैडेट्स के लिए अनुशासन बड़ी बात होती है। अपने जीवन में अनुशासित रहते हुए आप देश की सेवा में लगिए और अपनी मातृभूमि की रक्षा कीजिए। प्रातः दर्पण न्यूज के लिए गया से अशोक शर्मा की रिपोर्ट।